Hello friends, welcome back my YouTube channel AKY EDUCATION. आज हम आपके लिए लेके आए Lab Assistant से संबंधित biology का न्यू टॉपिक brayophyta और pteridophyta. तो चलिए देखते हैं इसके टॉप थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, bryophytes के जलीय पूर्वज का एकमात्र सकारात्मक प्रमाण है। ऑप्शन ए protonema की तरह धागा, बी सिलिएटेड एक थेरोजोइड्स, सी उनका हरा रंग और डी कुछ रूप अभी भी जलीय है। इसका राइट आंसर होगा बी सिलिएटेड एक थेरोजोइड्स है। क्वेश्चन नंबर दो, द फर्स्ट लैंड प्लांट्स नामक पुस्तक के लेखक है। Option A Kashyap, B F O Bower, C P N Mehra और डी आर एन चोपड़ा। इसका राइट आंसर होगा B F O Bower. Question number तीन, फुनेरिया का युग्मकोद्भिद है। ऑप्शन ए एकलिंगी, बी द्विलिंगी, सी एक रस और द्विअर्थी और डी हेटेरोथैलिक। इसका राइट आंसर होगा बी द्विलिंगी। क्वेश्चन नंबर चार, brayophyta के बीच जोड़ने वाली कड़ी के रूप में कार्य करता है। ऑप्शन ए थैलोफाइटा और pteridophyta, बी शैवाल और कवक, सी pteridophyta और जिम्नोस्पर्म और डी स्थलीय कवक और जलीय कवक। इसका राइट आंसर होगा ए थैलोफाइटा और pteridophyta. क्वेश्चन नंबर पाँच, कौन सा bryophyte काफ़ी आर्थिक मूल्य का है? ऑप्शन ए पोगोनाइटम, बी दलदल में उगने वाली एक प्रकार की सेवार, सी फनेरिया और डी मर्चेटिया। इसका राइट आंसर होगा बी दलदल में उगने वाली एक प्रकार की सेवार। क्वेश्चन नंबर छः, pteridophytes में न्यूनीकरण विभाजन होता है। ऑप्शन ए प्रोथेलस बनता है, बी युग्मक बनते हैं, सी बीजाणु बनते हैं और डी यौन अंग बनते हैं। इसका राइट आंसर होगा सी बीजाणु बनते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, pteridophytes में प्रमुख पीढ़ी है। ऑप्शन ए गैमेटोफाइटिक, बी अगुणित, सी द्विगुणित और डी ट्रिप्लोइड। इसका राइट आंसर होगा सी द्विगुणित। क्वेश्चन नंबर आठ, pteridophytes और bryophytes अलग अलग होते हैं। Option A spermatozoids, B archegonia, C अलग गैमेटोफाइट्स और डी संचालन प्रणाली। इसका राइट आंसर होगा डी संचालन प्रणाली। क्वेश्चन नंबर नौ, स्पोरोफाइटिक और गैमेटोफाइटिक चरण स्वतंत्र है। Option A bryophytes, B pteridophytes, C phaeophytes और डी जिम्नोस्पर्म। इसका राइट आंसर होगा बी pteridophytes. क्वेश्चन नंबर दस, क्लब मॉस किससे संबंधित है? ऑप्शन ए कवक, बी शैवाल, सी brayophyta और डी pteridophyta. इसका राइट आंसर होगा डी pteridophyta. क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वेंटर किसका भाग है? Option A sporogonium, B archegonium और सी युग्मकोद्भिद और डी एथेरिडियम।
इसका राइट Answer होगा बी आर्कोनियम। क्वेश्चन नंबर बारह, फ्यूनेरिया में नर और मादा प्रजनन अंगों का जन्म होता है। ऑप्शन ए विभिन्न पौधे, बी विभिन्न पौधों की विभिन्न शाखाएं, सी एक ही पौधे की एक ही शाखा और डी एक ही पौधे की विभिन्न शाखाएं पर। इसका राइट Answer होगा डी एक ही पौधे की विभिन्न शाखाओं पर। क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रथम भूमि में रहने वाले पौधे किसके? Option A bryophytes, B pteridophytes, C gymnosperm और डी आवृतबीजी। इसका राइट Answer होगा ए bryophytes. क्वेश्चन नंबर चौदह, कॉर्ड मॉस का सामान्य नाम है। Option A Funaria, B Marchantia, C Riccia और डी दलदल में उगने वाली एक प्रकार की सेवार। इसका राइट Answer होगा ए फनेरिया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, bryophytes में सरलतम स्पोरोफाइट पाया जाता है। Option A Marchantia, B Sphaerotilus, C Funaria और डी रिकिया। इसका राइट Answer होगा डी रिकिया। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से कौन bryophyte है? Option A peat moss, B Irish काई, सी हिरनकाई और डी क्लब काई। इसका राइट Answer होगा A peat moss.
Question number सत्रह, युग्मकोद्भिद के कारण उत्पन्न होने वाले युग्मकोद्भिद होंगे। ऑप्शन ए द्विगुणित, बी अगुणित, सी पॉलीप्लॉइड और डी अयूप्लॉइड। इसका राइट Answer होगा ए द्विगुणित। क्वेश्चन नंबर अठारह, सबसे बड़ा bryophyte है। Option A Pavonia, B Megaguirus, C Lunaria और डी दलदल में उगने वाली एक प्रकार की सेवार। इसका राइट Answer होगा ए पोवोनिया। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, युग्मकोद्भिद सर्वाधिक विकसित है। ऑप्शन ए काई में, बी फर्न में, सी साइकस में और डी पाइनस में। इसका राइट Answer होगा ए काई में। क्वेश्चन नंबर बीस, फुनेरिया एक bryophyte है क्योंकि जड़ की कमी, बी जाइलम की कमी, सी बीज का उत्पादन नहीं और डी मुख्य इकट और जैकेट वाले यौन अंग। इसका राइट Answer होगा बी जाइलम की कमी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन सी बीज आदत के विकास में महत्वपूर्ण मानी जाती है? ऑप्शन ए हेटेरोस्पोरी, बी आश्रित स्पोरोफाइट, सी मुक्त रहने वाले गैमेटोफाइट और डी हैप्लोटिक जीवन चक्र। इसका राइट Answer होगा ए हेटेरोस्पोरी। क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्न में से कौन सा bryophyte मृतोपजीवी है? Option A Funaria, B Riccia, C Buxbaumia और डी ये सभी। इसका राइट Answer होगा सी बक्सबोमिया। क्वेश्चन नंबर तेईस, मॉस अक्ष के केंद्र पर कब्जा। ऑप्शन ए एक बड़ा पिट्ठू, बी जाइलम, सी तथाकथित चालन ऊतक और डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट Answer होगा सी तथाकथित चालन ऊतक।
क्वेश्चन नंबर चौबीस, फुनेरिया का शरीर है। ऑप्शन ए साधारण रोसेट थैलस, बी जड़ अक्ष और पत्तियों में विभेदित, सी प्रकंद लघु अक्ष और पत्तियों में विभेदित और डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा सी प्रकंद लघु अक्ष और पत्तियों में विभेदित। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, Liverworts निम्नलिखित में से किस एक से निकटता से संबंधित है? ऑप्शन ए थैलोफाइट्स, बी काई, सी ferns और डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ए थैलोफाइट्स। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, गोमेटोफाइट पीढ़ी किसमें प्रमुख है? Option A pteridophyte, B bryophytes, C आवृतबीजी और डी जिम्नोस्पर्म। इसका राइट आंसर होगा बी bryophytes. क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, प्रोटोनमल चरण को किशोर चरण के रूप में दर्शाया गया है। Option A Riccia, B Funaria, C सभी काई और डी सभी यकृत रोग में। इसका राइट आंसर होगा बी फुनेरिया में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, काई के कैप्सूल में वायु गुहाओं को कोशिकाओं के नाजुक धागों से विभाजित किया जाता है, इन्हें कहा जाता है। Option A septa, B trabeculae, C विभाजन और डी डिब्बो। इसका राइट आंसर होगा बी ट्रेबेकुल। क्वेश्चन नंबर उनतीस, स्वागनम को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है। ऑप्शन ए पीट मॉस, बी दलदल काई, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा सी ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर तीस, बिना लैंगिक संलयन के मॉस गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट का विकास कहलाता है। ऑप्शन ए एम्फीमिक्सिंग, बी अछूती वंशवृद्धि, सी एपोस्पोरी और डी एपोगेमी। इसका राइट आंसर होगा डी एपोगेमी।